और एनसीबी ने जो पकड़ा है उन्हें पूरी तरह से गलत किया है, क्योंकि हमें तो लगता नहीं उन्होंने कुछ गलत काम किया। देखिए, हम मानते हैं कि 2 अक्टूबर था, ड्राई डे था। भारत में कहीं भी आप शराब का सेवन या नशे का सेवन नहीं कर सकते थे। तो एक अच्छे नागरिक की तरह कानून का पालन करते हुए उस 23 साल के बच्चे ने भारत की धरती पर नशा नहीं किया। वो गया समुद्र में, समुद्र के अंदर जो धरती पर नहीं था, और वहाँ जाकर भी उसने, ड्राई डे था तो इसलिए कोई गीला नशा नहीं किया, शराब नहीं पी, उसने सूखा नशा किया। वो पाउडर वाउडर वो तो वही बता सकते हैं, मुझे इतनी जानकारी नहीं है, क्योंकि कुछ उनके पास से गोलियाँ भी पकड़ी गई हैं, कुछ पाउडर भी पकड़े गए हैं, तो वो किस चीज़ का सेवन कर रहे थे बेचारा ये Aryan Khan. तो अब आर्यन है, कई बोल रहे हैं कि अर्यान है, क्या नाम है इसका, आर्यन भी कहीं अल तकैया और सर्वधर्म वड़ा पाव के चक्कर में तो नहीं कहना शुरू कर दिया मीडिया ने। तो चलिए वो नाम में क्या रखा है, लेकिन अब वो बेचारा तो पापी अगर आप उसे मानते हैं तो वो भी आप उससे घृणा मत कीजिए, आप पाप से घृणा कीजिए। और पाप से भी ये कराची वुड वाले इतनी घृणा करते हैं कि उस पाप को फूंक कर नष्ट कर देते हैं, फूंक कर पी जाते हैं, अपने शरीर का नुकसान कर देते हैं, लेकिन उस पाप को वो मिटा देते हैं। जितना भी पाप, जितना भी ड्रग्स आता है मुंबई नगर में, वो सारा बेचारे खुद ही, अब हमारे भगवान नीलकंठ ने भी तो यही किया था, बस उनका लेवल थोड़ा सा घटिया है तो वो उस माल फूकने पर ही रह जाते हैं, तो इसलिए अब जहर उनकी कैपेसिटी है नहीं। तो वो इतना अच्छा काम वो कर रहा है बेचारा मासूम बच्चा।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं All India News. माशू तथाकथित मासूम बच्चा जो शाहरुख खान का बेटा पकड़ा गया है ड्रग केस में, आज इस टॉपिक पर हमारे साथ बात करने के लिए रचित सर हैं, जिन्हें आप बाबा के नाम से भी जानते हैं, जिन्होंने सभी का बैंड बजा के रखा है। इनसे इतना परेशान है कि इनके यूट्यूब चैनल को बैन कर देते हैं, फिर भी इनके समर्थक हैं कि मिनटों में इनको मिलियन तक पहुंचा देते हैं। तो आज हमारे साथ बात करने के लिए बाबा है, बाबा से बात करते हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, पहला सवाल यही रहेगा कि जो ये बोल रहे थे कि मैं मासूम बच्चा हूँ, मैंने मुझे वीवीआईपी गेस्ट के रूप में बुलाया गया है, किस तर्ज पे ये वीवीआईपी गेस्ट हो गए, कुछ अचीवमेंट नहीं है, सिर्फ किंग खान के बेटे हैं। और अब तो एनसीबी ने कोर्ट में पुख्ता सबूत रख दिया है कि जो इसके पास से ड्रग्स पकड़ाया है, तो इस विषय को आप किस तरह से देखते हैं सर?
जी नहीं, ये बात तो सही कह रहे हैं वो कि वीवीआईपी हैं, और ऐसा नहीं है कि इसके अलावा उनका कोई अचीवमेंट नहीं है कि वो बादशाह के शहज़ादे हैं। ऐसा बताया गया है कि वो भी चाय पीते हुए बकरी जैसा मुंह बना लेते हैं, तो ये उनकी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, इसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। और एनसीबी ने जो पकड़ा है उन्हें पूरी तरह से गलत किया है, क्योंकि हमें तो लगता नहीं उन्होंने कुछ गलत काम किया। देखिए, हम मानते हैं कि 2 अक्टूबर था, ड्राई डे था। भारत में कहीं भी आप शराब का सेवन या नशे का सेवन नहीं कर सकते थे। तो एक अच्छे नागरिक की तरह कानून का पालन करते हुए उस तेईस साल के बच्चे ने भारत की धरती पर नशा नहीं किया। वो गया समुद्र में, समुद्र के अंदर, जो धरती पर नहीं था। और वहाँ जाकर भी उसने ड्राई डे था तो इसलिए कोई गीला नशा नहीं किया, शराब नहीं पी, उसने सूखा नशा किया। वो पाउडर वाउडर वो तो वही बता सकते हैं, मुझे इतनी जानकारी नहीं है क्योंकि कुछ उनके पास से गोलियाँ भी पकड़ी गई हैं, कुछ पाउडर भी पकड़े गए हैं, तो वो किस चीज़ का सेवन कर रहे थे ये तो अब वही बता पाएंगे। लेकिन इतना मैं ये मानता हूँ कि उन्होंने बापू का भी बड़ा सम्मान किया कि उनके जन्मदिवस पर उन्होंने धरती पर, भारत की धरती पर उन्होंने इस प्रकार का कोई सेवन नहीं किया, वो समुद्र में जाकर किया। और उसके अलावा ऐसा लोग कह रहे हैं कि भाई इसी दिन करने की क्या ज़रूरत थी, तो ऐसा भी कुछ नहीं है। उनकी व्हाट्सएप चैट जो हैं, कई न्यूज़ चैनल्स ये बता रहे हैं कि वो पिछले चार साल से इस प्रकार का कार्य कर रहे थे। तो कंसिस्टेंसी देखिए ना आपके कितनी है, मेहनत करते हैं उस चीज़ के ऊपर, और आप लोग हैं कि उन्हें बदनाम करने पे लगे हुए हैं इतना। और, और सबसे बड़ी बात कि वो बच्चा है, छोटा बच्चा है, तेईस साल का है। वो अलग बात है कि तेईस साल के नीरज चोपड़ा जो हैं वो भारत के लिए ओलंपिक जीत कर लाते हैं। तेईस साल के जो भगत सिंह हैं वो देश के लिए बलिदान देते हैं। तेईस साल के, चौबीस साल के कैप्टन विक्रम बत्रा हैं वो देश के लिए सर्वोच्च बलिदान देते हैं। और ऐसे अनेकों उदाहरण हमारी सेना में, हमारे खेलों में हमें मिल जाते हैं कि तेईस साल की उम्र में देश का नाम रोशन करके दिखाया है। लेकिन यहाँ पर ये तेईस साल के बच्चे हैं तो आप समझ सकते हैं मासूम हैं, छोटे हैं, अभी उंगली पकड़ के चलना पड़ता है और पिताजी का समय इन्हें मिल नहीं पाता। अभी आज तक ने हमें बताया है, स्पेशली बताया है कि उनको अपने पिताजी से मिलने के लिए भी, सॉरी अब्बा हुजूर से मिलने के लिए भी उन्हें अपॉइंटमेंट लेना पड़ता था। अब लोग तो ये भी कयास लगा रहे हैं कि उनकी माताजी को भी अपॉइंटमेंट लेना पड़ता था क्या उनसे मिलने के लिए, और वो सारी चीज़ें। ये भी अब देखिए कितना ज़्यादा मासूम है, कितना अत्याचार उसके ऊपर ऐसा होता है और आप उसे परेशान करने में लगे हुए हैं।
आ, सर अभी मासूमियत की बात आई तो जैसे बुरहान वानी था, तो जब बुरहान वानी का एनकाउंटर किया था तो हाफिज सईद की जो फेवरेट पत्रकार हैं वो बोली थी कि बुरहान वानी मासूम बच्चा है।
जी। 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 जी, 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 जी,
तो उसी तरह से देखा गया कि इस पे सुनील शेट्टी जो हैं वो बोले कि मैं उससे प्यार करता हूं।
जी।
तो क्या सुनील शेट्टी जिससे प्यार करते हैं वो अगर मर्डर करे, रेप करे, ड्रग केस में पकड़ा जाए तो उस पर एक्शन नहीं हो?
जी। जी।
और तमाम बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ के समर्थन, उनको अपोज करना चाहिए कि भाई ड्रग के खिलाफ होना चाहिए।
जी।
जबकि तमाम जया बच्चन जी कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म पे बोलती थी कि थाली में छेद हो गया, वो चुप्पी साधे हुए हैं, और कुछ सेलिब्रिटी पूजा भट्ट, सुनील शेट्टी, तमाम लोग समर्थन में आ गए हैं।
जी।
तो इसको किस तरह से देखते हैं सर?
देखिए बिल्कुल वो तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आप जानते हैं कि समर्थन कर रहे हैं, और वो भी बापू गांधी के पद चिन्हों पर ही चल रहे हैं। उन्होंने कहा था कि पाप से घृणा करो, पापी से नहीं करो। तो वो एक तो पापी से घृणा नहीं कर रहे हैं, तो अब बेचारा ये Aryan Khan, तो अब आर्यन है, कई बोल रहे हैं कि अर्यान है, क्या नाम है इसका, आर्यन भी कहीं अल तकैया और सर्वधर्म वड़ा पाव के चक्कर में तो नहीं कहना शुरू कर दिया मीडिया ने। तो चलिए वो नाम में क्या रखा है, लेकिन अब वो बेचारा तो पापी अगर आप उसे मानते हैं तो वो भी आप उससे घृणा मत कीजिए, आप पाप से घृणा कीजिए। और पाप से भी ये कराची वुड वाले इतनी घृणा करते हैं कि उस पाप को फूंक कर नष्ट कर देते हैं, फूंक कर पी जाते हैं, अपने शरीर का नुकसान कर देते हैं, लेकिन उस पाप को वो मिटा देते हैं। जितना भी पाप, जितना भी ड्रग्स आता है मुंबई नगर में, वो सारा बेचारे खुद ही, अब हमारे भगवान नीलकंठ ने भी तो यही किया था, बस उनका लेवल थोड़ा सा घटिया है तो वो उस माल फूकने पर ही रह जाते हैं, तो इसलिए अब जहर उनकी कैपेसिटी है नहीं। तो वो इतना अच्छा काम वो कर रहा है बेचारा मासूम बच्चा, और इतनी छोटी उम्र में देखिए कर रहा है कि पाप को मिटा रहा है, और आप उसके ही पीछे पड़े हैं। मैं तो इसकी कठोर निंदा करता हूँ।
सर ये जो एक चीज़ बोला जाता है उनको गैंग, Bollywood गैंग बोलने पे वो लोग नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन ये देखा गया है कि एक ही वकील जो है मान शिंदे, वही संजय दत्त केस में, वही सब केस में रिया के लिए उसका एक एक दिन का दस दस लाख एक एक हियरिंग का पेमेंट है, उसी वकील से ये सारे क्यों लिंक हैं, इसके बारे में क्या कहिएगा सर?
जी। जी देखिए, अब ये तो उनका बड़प्पन है, जैसे हमारे फैमिली डॉक्टर होते हैं, उनके फैमिली लॉयर होते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि ये हरकतें तो हमें करनी ही हैं और हम पकड़े ही जाने हैं। और इतिहास बहुत पुराना है, संजय दत्त को ले लीजिए, अब ऐसा बताया जा रहा है कि इनकी जो पूज्य माता श्री हैं आर्यन की, वो भी आ, किसी ड्रग्स के साथ पकड़ी गई थी, ऐसा बताया जा रहा है। हम तो जानते नहीं हैं, अब ये तो मीडिया वाले ही बताएं कि ये सच है या झूठ है। तो ये तो पुराना इतिहास रहा है। और शाहरुख चचा का भी एक वीडियो आपने देखा होगा, सिमी गरेवाल के साथ आया है, जिसमें वो बता रहे थे कि भाई तीन चार साल की उम्र में करने लगे, तो वो तो कहते हैं ना कि ज़ुबान पर सरस्वती माँ बैठ जाती हैं ऐसे में कभी, तो उसकी ज़बान पर बैठ गई और वो जैसा चाहते थे अपने पुत्र को वैसा ही वो पुत्र हुआ। तो इसलिए तो यहाँ तो ये आदर्श है, कराची वुड में ये आदर्श है, और इस आदर्श के लिए फैमिली लॉयर तो करना पड़ता है, क्योंकि जब कृत्य ऐसे हैं तो उसको छुपाने के लिए भरपाई भी करनी पड़ेगी। अब जैसे सलमान की गाड़ी कोई नहीं चला रहा था, वो अपने आप से ऑटो इंजन में चलकर और वो उस पर चढ़ गई, और उसमें भी उन लोगों का दोष था जो वहाँ पर सोए हुए थे कि वो फुटपाथ पर क्यों सोए। ऐसे ही यहाँ पर भी ये प्रूव हो जाएगा कि वो लड़का तो बेचारा वहाँ पर क्रूज़ में नहीं ना, वो नहाने के लिए गया था समुद्र में, तो क्रूज़ में तो वो नहाने के लिए चढ़ा था और ऐसा उसने कुछ कहा, किसी मासूम ने उसके सामान में आ, किसी और मासूम ने उस मासूम के सामान में ये पुड़िया वगैरह रख दी, उसने सोचा नमक की पुड़िया है या कुछ चूरन वगैरह है, तो ये अब जल्दी ही साबित हो जाएगा, क्योंकि देखिए महाराष्ट्र सरकार है हमारी, इतनी सेकुलर सरकार है महाराष्ट्र में, और वो जानते हैं कि किस प्रकार से उन्होंने तो सुशांत सिंह की हत्या को ही आराम से प्रूव कर दिया कि ये आत्महत्या थी। तो यहाँ पर तो सिर्फ एक पुड़िया और इन सब चीज़ का केस है, वो साबित कर देंगे कि ये पुड़िया नहीं थी, नमक था। वो गोलियाँ जो थी वो मीठी गोलियाँ थी, जो बच्चे छोटे-छोटे गोलियाँ खाते हैं, होम्योपैथी की गोलियाँ थी जो उसके पास पकड़ी गई थी, और वो वहाँ पर समुद्र में नहाने के लिए गया था, ना कि ये सब कुछ करने के लिए, क्योंकि उनकी एजेंसीज भी उनकी हैं, जो मेडिकल टेस्ट हुआ है वो उनके हॉस्पिटल्स में हुआ है। वो तो शुक्र है कि कूपर हॉस्पिटल इस बार नहीं गए, क्योंकि हर बार जब भी कुछ होता है, चाहे वो सिद्धार्थ शुक्ला के केस में हुआ हो, चाहे सुशांत के केस में हुआ हो, चाहे वो दिशा सालियन के केस में हुआ हो, सब पता नहीं हर बार कूपर हॉस्पिटल ही क्यों जाते हैं। लेकिन कूपर के अलावा और भी बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं जो महाराष्ट्र सरकार के अंदर चलते हैं। तो मैं मानता हूं कि उस मासूम बच्चे को जल्दी न्याय मिल जाएगा, और मैं तो कहता हूं अगर नहीं मिला तो हमारा पैसे पर से विश्वास उठ जाएगा। अभी तो हमारा पहला विश्वास तभी उठ गया कि वो पकड़ा गया, उसके बाद दूसरा विश्वास तब उठा जब उसे सात तारीख तक रिमांड पर भेज दिया गया। हमें तो लगता नहीं था बेचारा वो मासूम बच्चा कैसे हवालात में समय गुजार रहा होगा। आपको वो सोचने की आवश्यकता है।
आ, सर, एक पक्ष ये कहा जा रहा है कि मीडिया ने उसका नाम नहीं लिया, बहुत समय तक बचाने की कोशिश किया गया। और दूसरा सुनील शेट्टी उल्टा आरोप लगा रहे हैं कि मीडिया हमें Bollywood को टारगेट करता है। तो क्या जब इनके पास से, इनके घर से ए के फोर्टी सेवन बरामद हो, ये लोगों पे गाड़ी चढ़ा दें, इनका बेटा ड्रगी निकले, तो मीडिया सवाल भी ना पूछे?
जी आ, मीडिया तो पहली बात तो मैं ये कहता हूँ कि इनका ये आरोप गलत है, इसलिए नहीं कि मीडिया का प्रश्न पूछना गलत है, बल्कि मीडिया प्रश्न पूछता ही नहीं है। आज तक किसी मीडिया ने सलमान खूनी से पूछा हो कि बता दे ज़रा कौन चला रहा था गाड़ी, वो हिरण ने आत्महत्या कैसे की, क्या उसने चाकू मारा था अपने आप को या पानी में कूद के आत्महत्या की थी? तो प्रश्न तो इनसे पूछता ही नहीं है। हमारा जो लश्कर मीडिया है वो भी इनका ही, इन्हीं के गिरोह का एक हिस्सा है। तो जब सारा अली खान कहीं पर वर्कआउट करने जाती है तो अचानक से उन्हें दिव्य दृष्टि मिल जाती है कि हाँ यहाँ गई है, फटाफट फ़ोटो खींचने पहुँच जाते हैं। लेकिन जब किसी के ऊपर कोई गाड़ी चढ़ा रहा होता है, जब कोई ड्रग्स कर रहा होता है, उस समय पर हमारी लश्करी मीडिया को पता नहीं चलता कि वो कहाँ पर हैं क्या नहीं है, जिन्हें पल भर की खबर रहती है। तो इसलिए ये आरोप तो गलत है कि वो उन पर प्रश्न उठा रहे हैं। वो तो सोशल मीडिया आ गया है तो कुछ ऐसे आप जैसे कुछ इंडिपेंडेंट पत्रकार हैं जिनको जो जो, जो पत्तलकार नहीं हैं, पत्रकार हैं सचमुच में, जिनको बोटियां नहीं फेंकी जाती हैं ना वो बोटियों के लालच में काम करते हैं, तो वो लोग अब ऐसे प्रश्न उठा देते हैं, इसलिए ये बातें सामने आ भी जाती हैं। नहीं तो वो भी समय था कि जो हमारे संजू बाबा हैं उनके साथ लोग पुलिस वाले भी हाथ मिलाते थे और फिर चाहे वो सस्पेंड हो जाते थे। तो इसलिए इनको जो भगवान का दर्जा दिया गया है हमारे मीडिया के द्वारा, हमारी जनता तो आज के समय में, पहले की बात थी चलो अलग थी, आज के समय में तो गली का कुत्ता भी नहीं पूछेगा इनको कहीं आ जाए तो। तो इसलिए वो मीडिया द्वारा एक जो इनकी भव्य छवि बनाई गई है कि पता नहीं कौन है, तो यहाँ मैं तो उल्टा कहता हूँ कि सुनील शेट्टी सही हैं कि मीडिया दोषी है, लेकिन उन्हें उनकी छवि खराब करने के लिए नहीं, उनकी छवि को बचाने की नाकाम कोशिश करने के लिए।
धन्यवाद सर।